Welcome to my YouTube channel. Computer basics के लेक्चर सीरीज में आज हम पढ़ने वाले हैं number system conversion. मतलब नंबर सिस्टम को हमें एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में कन्वर्ट करना है। टॉपिक है number system conversion, यानी conversion of number from one to another number system format. तो इसमें हम देखते हैं कि किस तरह से हम एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम फॉर्मेट में नंबर को चेंज कर सकते हैं। binary, octal और हेक्साडेसिमल नंबर अगर हमारे पास दिया हुआ हो तो उसको अगर हम डेसिमल में चेंज करना चाहें अगर, तो सिंपल सा तरीका है, हम हर डिजिट को उसके पोजिशनल वैल्यू से मल्टीप्लाई कर देते हैं और उसके बाद उसे ऐड कर देते हैं, तो हमें जो भी फाइनल रिजल्ट मिलता है वो डेसिमल नंबर होता है। सिंपल सा है कि हमें binary, octal और हेक्साडेसिमल को अगर कन्वर्ट करना हो तो हम उसके पोजिशनल वैल्यू की हेल्प से कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर क्या है, वही सेम binary to decimal. अगर binary to decimal हमें कन्वर्ट करना हो तो हम binary नंबर को उसके पोजिशनल वैल्यू यानी टू टू the power जो नंबर होता है उससे मल्टीप्लाई करके ऐड कर देंगे तो डेसिमल नंबर मिलेगा। जैसे यहाँ क्या है, one one zero one zero, मतलब इसमें सबसे पहले हमें राइट साइड से काउंटिंग करना शुरू करना है। राइट साइड से काउंटिंग करेंगे और काउंटिंग हमेशा जीरो से स्टार्ट करना है। तो ये जीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री और ये पोजीशन फोर। अब हम क्या करेंगे, one into two to the power four इस नंबर के लिए plus one into two to the power three plus one into two to the power zero sorry zero into two to the power two, उसके बाद plus one into two to the power one plus zero into two to the power zero. हम चाहें तो जीरो को स्किप भी कर सकते हैं यहाँ से डायरेक्ट, क्योंकि इससे इस टर्म से हमें रिजल्ट पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ से चाहें तो सिर्फ वन वाले को हम कंसीडर करें तो भी हमारे पास सेम ही रिजल्ट आएगा। अब ये सिक्सटीन, ये एट, ये टर्म जीरो जीरो था तो ये टर्म जीरो हो गया। फिर टू, ये टर्म भी जीरो। अब ये आ गया ट्वेंटी सिक्स। अब चूंकि ये binary नंबर था तो हम टू से यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं, लेकिन ये डेसिमल हो गया तो हम यहाँ बेस टेन से रिप्रेजेंट करेंगे। इसको यहाँ एज ए ब्रैकेट भी लिख सकते हैं, दोनों ही रिप्रेजेंटेशन करेक्ट है। तो binary से डेसिमल सेम प्रोसेस होता है octal से डेसिमल के लिए। octal से डेसिमल में क्या होगा, हम सेम उसी तरह से पोजिशनल वैल्यू से हम मल्टीप्लाई करके और ऐड कर देंगे। यहाँ पे सेवन ट्वेंटी सिक्स, इसको हमें, ये एक octal number है, इसे कन्वर्ट करना है डेसिमल में। तो हम कैसे करेंगे, यहाँ पर जीरो वन टू इस तरह से। अब चूंकि सेवन का पोजिशनल वैल्यू टू है तो seven into eight to the power two, फिर two into eight to the power one, six into eight to the power zero. अब इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये आएगा four forty eight plus sixteen plus six into, किसी भी नंबर के ऊपर अगर पावर जीरो हो तो वो वन होता है, यानी यहाँ पर सिक्स। और टोटल अगर हम ऐड करते हैं तो फोर सेवेंटी, और ये फोर सेवेंटी क्या होगा, तो डेसिमल नंबर होगा, इसीलिए हम बेस टेन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये था octal से डेसिमल। सेम प्रोसेस hexadecimal से डेसिमल में भी होता है, वहां पर हम सिक्सटीन यूज करते हैं। Decimal equivalent of any hexadecimal number is sum of product of each digit with its positional value. अब हेक्साडेसिमल नंबर है तो हम क्या करेंगे, पहले हमें कन्वर्ट नहीं करना है इस अल्फाबेट को, हम पोजीशन पे जहां से हम मल्टीप्लाई करेंगे वहां पे कन्वर्ट करना होगा। अब यहाँ से हम जीरो, ये वन, ये टू और ये थ्री, थर्ड पोजीशन है टू का, तो two into sixteen to the power three plus seven into sixteen to the power two. अब एफ की वैल्यू क्या है, तो एफ की वैल्यू फिफ्टीन, तो fifteen into sixteen to the power one, और बी का मतलब होता है, सॉरी यहाँ पर ए होगा, ए का मतलब टेन, यानी ten into sixteen to the power zero. तो इस तरह से ये हो जाएगा यहाँ पे टेन, और इस तरह से इसका value eight one nine two, इसका वन सेवन नाइन टू, ये टू फोर्टी, और ten into sixteen to the power zero का मतलब वन, तो टेन इंटू वन यानी टेन। टोटल ऐड करेंगे तो ये क्या होगा, यहाँ पर डेसिमल वैल्यू होगा और हम इसको टेन से मतलब बेस टेन लिखेंगे। तो ये होता है हेक्साडेसिमल से डेसिमल कन्वर्जन, जो कि टू सेवन बी ए एक हेक्साडेसिमल नंबर था और उसको अगर हम कन्वर्ट कर रहे हैं तो आएगा one zero two three four. ये इसका डेसिमल इक्विवेलेंट। ये बी यहाँ पर नहीं होगा, बी की जगह ए होगा। अब ये तो सिंपल तरीका था। अब हमें इसके अलावा अगर किसी नंबर का कन्वर्जन करना हो, मतलब binary, octal, hexadecimal को डेसिमल में कन्वर्ट करने के अलावा दूसरा कुछ कन्वर्जन आ जाए तो हर किसी का अपना एक अलग मेथड होता है। जैसे हमें क्या करना है, डेसिमल नंबर से अदर नंबर में अगर कन्वर्ट करना हो, डेसिमल से चाहे हमें binary में कन्वर्ट करना हो या फिर octal में कन्वर्ट करना हो या फिर hexadecimal में कन्वर्ट करना हो, सबका प्रोसेस सेम है कि हम उसको डिवाइड करेंगे और जो रिमाइंडर आएगा उसको रिकॉर्ड करते जाएंगे। अब डिवाइड किससे करना है, तो decimal to binary अगर होगा तो binary का बेस टू, मतलब टू से डिवाइड करना होगा। decimal to octal यानी octal का बेस एट, तो वहां पर एट से डिवाइड करना होगा। अगर hexadecimal है तो हमें सिक्सटीन से डिवाइड करना होगा और हर केस में रिमाइंडर को रिकॉर्ड करते जाना है, तो वही उसका कन्वर्जन होता है एक्चुअल में। अब हम देखते हैं यहाँ पर decimal to binary. Decimal to binary में हमें क्या करना है, चूंकि binary का बेस टू होता है तो हम नंबर को टू से मल्टी डिवाइड करेंगे और डिवाइड करने के बाद उसके रिमाइंडर को रिकॉर्ड करते जाएंगे। टू से डिवाइड करेंगे तो ये यहाँ पर ट्वेंटी वन आएगा और रिमाइंडर वन। फिर टू से डिवाइड करेंगे तो टेन और रिमाइंडर वन। फिर टू से डिवाइड करेंगे तो फाइव और टू इंटू फाइव टेन होता है तो रिमाइंडर जीरो। फिर two into two four, remainder one, तो यहाँ पर वन। फिर टू को टू से डिवाइड करेंगे वन, रिमाइंडर जीरो। अब ये वन है तो वन है, फिर यहाँ टू से देंगे। ये कब तक करना है, जब तक कि यहाँ पर डिवाइड होना बंद ना हो जाए। तो अब यहाँ चूंकि टू से हम डिवाइड अगर करते हैं तो एक बार भी नहीं लगेगा, जीरो टाइम, और रिमाइंडर क्या हुआ वन। अब हमें क्या करना है, रिमाइंडर को बॉटम से टॉप की तरफ, बॉटम से टॉप हमें लिखते जाना है, वही उसका डेसिमल यानी डेसिमल से binary कन्वर्जन का इक्विवेलेंट होगा। तो ये तैंतालीस था, अब one zero one zero one one, तो one zero one zero one one ये डेसिमल था तैंतालीस और डेसिमल से कन्वर्ट हुआ binary one zero one zero one one और ये binary का बेस टू। तो इस तरह से हम डेसिमल से binary में कन्वर्ट करते हैं। अब नेक्स्ट है डेसिमल से octal. Same process, octal है तो octal का चूंकि बेस एट होता है इसीलिए हम नंबर को एट से डिवाइड करेंगे। अब एट से डिवाइड करेंगे तो एट फाइव ज़ा फोर्टी और सेवेंटी थ्री अब हो गया, तो एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, रिमाइंडर वन। अब फिफ्टी नाइन है तो एट से डिवाइड करेंगे तो एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, रिमाइंडर कितना बचा तो थ्री। अब एट में सेवन से डिवाइड करेंगे, एट से सेवन में अगर हम डिवाइड करते हैं तो क्या होगा, डिवाइड नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पर जीरो और ये रिमाइंडर सेवन। अब हमें इसको कैसे लिखना है, तो बॉटम टू टॉप यानी सेवन फिर थ्री फिर वन। तो यहाँ पर क्या है, फोर सेवेंटी थ्री एक डेसिमल नंबर था और कन्वर्ट करने के बाद ये आया सेवन थ्री वन जो कि एक octal number है, यानी बेस एट से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये इस तरह से हम कन्वर्ट करते हैं डेसिमल टू octal. अब थर्ड है डेसिमल से हेक्साडेसिमल में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो वही सेम प्रोसेस, हमें हेक्साडेसिमल के लिए क्या करना होगा, सिक्सटीन से डिवाइड करना होगा और सिक्सटीन से जब हम डिवाइड करेंगे जो भी रिमाइंडर होगा उसको हम बॉटम से टॉप लिखते जाएंगे। अब सिक्सटीन से डिवाइड अगर कर रहे हैं तो सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, ये कितना बचा तो वन जीरो थ्री। तो फिर उसके बाद सिक्सटीन सिक्स जा नाइन्टी सिक्स, तो बचा कितना यहाँ पर रिमाइंडर सेवन, तो रिमाइंडर यहाँ सेवन लिख दिए। अब सिक्सटीन को, चूंकि सिक्सटीन को टू से हम डिवाइड नहीं कर, मतलब टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी टू आ जाएगा, तो इसीलिए हम सिक्सटीन से डिवाइड करेंगे तो वन टाइम डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर कितना आया तो टेन। अब चूंकि टेन में दो डिजिट हो गया और हेक्साडेसिमल में हम क्या करते हैं, ए की जगह पर टेन लिखते हैं, तो रिमाइंडर क्या आएगा यहाँ पर टेन के बदले ए। अब सिक्सटीन को हम क्या करेंगे, यहाँ पर जीरो लिखेंगे, इसलिए क्योंकि सिक्सटीन से जब वन में डिवाइड करते हैं तो ये जीरो आएगा, मतलब हम डिवाइड नहीं कर सकते, और जो रिमाइंडर आएगा वन। अब हमें रिमाइंडर को कैसे लिखना है, तो बॉटम टू टॉप यानी वन ए और सेवन। तो यहाँ पर डेसिमल नंबर था फोर टू थ्री जो कि एक डेसिमल नंबर था, जिसका कन्वर्जन कितना होगा तो वन ए सेवन, जो कि एक हेक्साडेसिमल नंबर है यहाँ पर। तो इस तरह से हम डेसिमल टू हेक्साडेसिमल कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यही सेम प्रोसेस है कि हमें डेसिमल से किसी भी फॉर्मेट में अगर चेंज करना हो तो हमें डिवाइड करते जाना है, जो बेस होगा उस पर्टिकुलर बेस से डिवाइड करते जाना है और रिमाइंडर को top bottom to top record करते जाना है। तो हम डेसिमल से किसी भी नंबर सिस्टम में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है कि हमें अगर binary से octal या octal से binary कन्वर्ट करना हो तो इस केस में हम कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हमें देखते हैं देखेंगे कि binary से octal कैसे कन्वर्ट करें। तो binary चूंकि जीरो और वन का सीक्वेंस होता है, अब binary to octal तो एट कैसे आता है, तो two to the power three equal to eight होता है। मतलब यहाँ पर हमारा सारा कुछ लेना देना होगा वो थ्री से होगा। अब इसमें स्टेप क्या है, to convert a binary to octal number these steps are followed. सबसे पहला स्टेप क्या है, starting from the least significant bit make group of three bit. मतलब हमें क्या करना है, जो भी नंबर होगा राइट साइड से हमें क्या करना है, लिस्ट सिग्निफिकेंट बिट यानी राइट मोस्ट बिट। तो राइट साइड से हमें काउंट करना है और तीन तीन का पेयर बनाना है। तीन तीन का पेयर बनाएंगे। अगर लास्ट में एक या दो डिजिट सपोज रह जाए तो हम क्या करेंगे, लास्ट में जीरो ऐड करके उसको हम तीन का पेयर बना सकते हैं, क्योंकि लास्ट में जीरो ऐड करने के बाद उसके वैल्यू में कोई चेंज नहीं आता। फिर हम क्या करेंगे, हर ग्रुप को इंडिविजुअली हम क्या करेंगे, उसके इक्विवेलेंट octal number में रिप्रेजेंट कर देंगे, तो वो कन्वर्जन जो होगा वो binary to octal होगा। एग्जाम्पल से देखते हैं। जैसे यहाँ पर क्या है, one zero one one zero zero one zero one zero one ये नंबर है। अब हमें इसको क्या करना है, ये binary नंबर है, इसको हमें octal में कन्वर्ट करना है। तो octal में कन्वर्ट करने के लिए कैसे करेंगे, तो राइट साइड से तीन का पेयर ये बन गया, फिर राइट साइड से तीन का पेयर ये बन गया, राइट साइड से तीन का पेयर, और ये चूंकि लास्ट में जीरो और फिर वन ये रह गया, तो दो ही डिजिट है, तो लास्ट में हम जीरो ऐड कर देंगे, तो चौथा पेयर ये हो गया। अब इंडिविजुअली इसको हम क्या करेंगे, इसको हम हर किसी को octal इक्विवेलेंट में लिख देंगे। अब binary से octal कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो इंडिविजुअली हम हर डिजिट को octal में यहाँ पर कन्वर्ट कर देंगे। तो यहाँ पर क्या होगा, ये वन जीरो वन फाइव हो जाएगा, अब जीरो वन जीरो। अब octal से जैसे यहाँ पर ये टू है, अब वन वन जीरो ये सिक्स आ गया, अब जीरो वन जीरो यहाँ टू आ गया। अब हमें octal से binary में कन्वर्ट कैसे करना होगा, तो octal से binary में अगर कन्वर्ट करना होगा, ये सिंपली जो नंबर है वो एक तरह से डेसिमल नंबर ही है। वन जीरो वन डेसिमल में फाइव आता है, जीरो वन जीरो टू आता है, वन वन जीरो थ्री आता है। चूंकि यहाँ पर बेस तीन ही है, इसीलिए ये किसी भी हाल में सेवन से एक्सीड नहीं कर सकता, तो हम सिंपली उसको एज अ डेसिमल नंबर भी समझ सकते हैं। अगर डेसिमल लिखें तो वो एक्चुअल में octal के ही इक्विवेलेंट रिजल्ट आएगा, क्योंकि अगर हाईएस्ट क्या हो सकता है तो वन वन वन, जो कि कन्वर्ट होके कितना आएगा तो सेवन ही आएगा। तो हम डायरेक्ट इसको एज अ डेसिमल भी समझ सकते हैं ईच डिजिट को। अब to convert octal to binary, each octal digit is converted into three bit binary equivalent. अब इसका जस्ट अपोजिट है कि अगर हमारे पास binary था तो हम तीन तीन का पेयर बनाते थे और हर डिजिट को उसके इक्विवेलेंट octal यानी यहाँ पर डेसिमल में लिख देते थे, तो क्या होता था, इक्विवेलेंट octal number आता था। यहाँ पर बेस टू होगा। अब इसमें क्या है कि हर डिजिट को, जो भी डिजिट होगा octal में, उसको हम क्या करेंगे, थ्री डिजिट में अगर हम binary इक्विवेलेंट लिख देते हैं तो वो क्या होगा, उसका binary इक्विवेलेंट होगा। जैसे जीरो को हमें थ्री डिजिट में binary इक्विवेलेंट कैसे लिखना है, ये सब ऊपर octal डिजिट है और ये उसका binary इक्विवेलेंट है। तो जीरो अगर होगा तो जीरो के बदले हम तीन जीरो लिखेंगे, वन के बदले हम जीरो जीरो वन लिखेंगे, टू के बदले हम जीरो वन जीरो लिखेंगे, थ्री के बदले जीरो वन वन लिखेंगे, फोर के लिए वन डबल जीरो, फाइव के लिए वन जीरो वन, सिक्स के लिए वन वन जीरो, सेवन के लिए वन वन वन। तो इस तरह से हम हर डिजिट के लिए इंडिविजुअली अगर हम थ्री बिट नंबर अगर लिख देते हैं तो वो उसका binary इक्विवेलेंट हो जाएगा। जैसे थ्री है तो थ्री के लिए जीरो वन वन, तो ये हो गया जीरो वन वन। सेवन है तो ट्रिपल वन, सिक्स है तो वन वन जीरो, फोर है तो वन डबल जीरो, फाइव है तो वन जीरो वन। तो इस तरह से ये five four six seven three जो कि octal number है उसका binary equivalent one zero one one zero zero one one zero triple one zero one one, ये इसका binary इक्विवेलेंट होगा। तो इस तरह से हम binary से octal और octal से binary कन्वर्ट कर सकते हैं। सेम प्रोसेस होता है हेक्साडेसिमल के लिए, सिर्फ डिफरेंस इतना है कि यहाँ पर हम तीन का पेयर बनाते थे octal के केस में, हेक्साडेसिमल में हमें चार का पेयर बनाना है और जो binary इक्विवेलेंट लिखना है वो भी फोर बिट में लिखना है। तो हम देखते हैं यहाँ पर binary से हेक्साडेसिमल, इसका स्टेप क्या होगा। तो हमें लास्ट सिग्निफिकेंट बिट से यानी राइट साइड से क्या करना है, फोर बिट का ग्रुप बनाना है। और ये फोर बिट का ग्रुप कैसे बनाएंगे, तो अगर इनकेस लास्ट में एक या दो या तीन डिजिट अगर रह जाए तो क्या करेंगे, यहाँ पर जीरो ऐड कर देंगे क्योंकि उससे वैल्यू पे फर्क नहीं पड़ता। अब convert each group into its equivalent octal number. उसके बाद octal या यहाँ decimal जो भी हम कहें सारा वही सेम वैल्यू यहाँ पर जनरेट करके देगा। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, binary से हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ एक binary नंबर दिया हुआ है one one zero one one zero one one zero one zero one. तो राइट साइड से हम फोर का पेयर बनाते हैं, एक दो तीन चार, तो ये अलग हो गया। फिर वन वन जीरो वन ये यहाँ आ गया, अब फिर ये वन वन जीरो वन। अब हम इसको क्या करते हैं, इसके इक्विवेलेंट हम hexadecimal में लिख देते हैं। इसके इक्विवेलेंट अगर हम हेक्साडेसिमल में लिख देंगे तो क्या होगा, इंडिविजुअली उसका जो भी वैल्यू आएगा वो एक तरह से जो कन्वर्ट होके आएगा octal का हेक्साडेसिमल वैल्यू आएगा। अब हम इसको क्या करेंगे, इंडिविजुअली इसको हम फाइव लिखेंगे। अब ये ये क्या है, इलेवन है, तो इलेवन को हम क्या लिख सकते हैं, बी। अब ये क्या है, ये यहाँ पर जो भी वैल्यू है उसका वैल्यू कितना आ रहा है, डी, यानी यहाँ पर आठ चार बारह एक तेरह, तो डी का वैल्यू कितना होता है, डी थर्टीन के इक्विवेलेंट होता है, यानी ये टोटल थर्टीन आया, तो इसके लिए हम डी लिख सकते हैं। अब इंडिविजुअली अगर हम देखें तो ये है डी, ये बी और ये फाइव। अगर इसी को हमें कंबाइन करके अब लिखेंगे तो ये पूरा डेसिमल यानी binary इक्विवेलेंट नंबर को हम क्या लिख सकते हैं, हेक्साडेसिमल में लिख सकते हैं। जैसे one one zero one one zero one one zero one zero one ये नंबर है जो कि binary में था, और हेक्साडेसिमल इक्विवेलेंट में क्या करेंगे, डी बी फाइव और बेस सिक्सटीन। तो इस तरह से अगर यही सेम चीज है कि हेक्साडेसिमल से हमें binary में कैसे कन्वर्ट करना है, तो हर डिजिट को हम क्या करेंगे, फोर बिट में उसका binary लिख देंगे और सबको कंबाइन कर देंगे, तो वो उसका binary इक्विवेलेंट हो जाएगा। मतलब डी के लिए फाइव के लिए हम क्या करेंगे यहाँ जीरो वन जीरो वन, फिर बी के लिए वन जीरो वन वन, फिर डी के लिए वन वन जीरो वन। तो इस तरह से अगर हम कंबाइन कर दें तो ये किसके इक्वल आएगा, तो इसके इक्वल। तो मतलब हम हेक्साडेसिमल से भी binary में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये था हमारा कि हम किस तरह से किसी एक नंबर सिस्टम फॉर्मेट से दूसरे नंबर सिस्टम में चेंज कर सकते हैं। तो डिफरेंट टाइप का प्रोसेस था जो कि हमने आज सीखा। अब नेक्स्ट क्लास में हम कुछ नए टॉपिक के साथ इसी सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। Thank you, thank you so much.